विल्कम बैक साइनसे टेकनोलोजी चैनल पर दूस्तों, गूगल ने लॉंच किया गूगल जे मीनी अप तो दूस्तों गूगल जे मीनी नाम सुनके आपको कंफुज यह होगा कि गूगल जे मीनी अप है क्या चीज़ और work क्या करता है और काम कैसे करेंगे तो जोस्तों आई विस्तार से बात करते हैं तो अब आपने हमारे चैनल को अभी तक like, share and subscribe नहीं किया है तो please हमारे चैनल को subscribe करना ना बुलें और ऐसी नहीं नहीं जानकारी के लिए हमारे चैनल को, सॉरी हमारे वीडियो को लाइक करें और शेयर करें तो गाइस आई विस्तार से बात करते हैं तोस्तों Google Gemini Rollout भारत में Android उजर्स के तो शुरू हो गया है हाला कि iOS उजर्स को इस एप के लंबा इंतजार करना पर सकता है क्योंकि Google ने अभी तक यहां नहीं बता है कि iPhone उजर्स को Google के लिए Google Gemini एप कब तक रिलीज किया जाएगा कुछ दिन पहले बाड का नाम Gemini करने के बाद Google ने आखिरकर Google Gemini एप को रिलीज करना शुरू कर दिया Google Gemini एप का रोल आउट भारत में तो Android उजर्स के लिए तो शुरू हो गया है हाला कि iOS उजर्स को इस एप के लिए लंबा इंतजार करना पर सकता है क्योंकि Google ने अभी तक या नहीं बताया कि iPhone को कब तक Gemini एप का रिलीज किया जाएगा Google Gemini की बात की जाए तो Google Gemini जो 150 देसों में लांच हुआ है Google के support page पर दीगे जानकरी की मताबिद Google Gemini एप को भारत समय दे 150 देसों में लांच किया गया है Gemini एप फिलाल अंग्रेजी, कोरियन और जपानी भासन में उपलब्द है इसका जो Google Gemini iPhone यूजर के जएड़े इस्ते इस्तिमाल नहीं कर सकते लेकिन Google एप को इसका एक्सेस दिया गया है जहां से iPhone यूजर भी इस्तिमाल कर सकते है Google Gemini को 8 फरवरी को लांच किया गया था लेकिन यह सिफ अमेरिका था की जिमित था Gemini एप के लिए कम सकम 4GB RAM वाला फोन के ज़रात होगी और फोन में Android 12 या इससे उपर वर्जन होना ज़रूरी है क्या Google Gemini सोरी क्या है Google Gemini तो दोस्तों Google Gemini जो है गूगल ने Google Gemini को लेकर कहा कि यह एक नए यूग की सुरवात है इसका सीधा मुकाबला OpenAI के सबसे लेटेस्ट AI टूल GPT-4 के साथ है Google का Gemini Multi Model AI और Basic AI का कम वर्जन है Google Gemini को लेकर दावा किया जारा है कि प्रोग्रामी में इसे महारत हासिल है और यहां अपनी प्रतिव द्वंदी मॉडल के मुकाबले दोगुना Fast है इसका Performance Market में मौजूद AI मॉडल की मुकाबले 85% बेतर है दोस्तों Google Gemini के तीन मॉडल है Google ने अपने मॉडल में Gemini के तीन वर्जन Ultra Pro Nano पेस किया है जो कि तीन अलग अलग इस्तिमाल के लिए है Gemini एक Single Language मॉडल नहीं है लेकिन Gemini Nano और Gemini Pro और Gemini Ultra की अपनी अपनी एक अलग ज़रुरत है इन में से Ultra जो है Gemini Ultra सबसे बड़ा और सबसे पाउरफुल टूल है जिसे खास दोर पर हैवी टॉसके के लिए डिजाइन किया गया है इसका मत इसका इस्तिमाल डाटा सेंटर जैसे जगोह पर होगा वह Gemini Pro और Ultra के बराबर तो नहीं लेकिन छोटे डाटा सेंटर हमें इसे इसे इस्तिमाल किया जा सकता है इन में से सबसे छोटा मॉडल Gemini Nano जिसे Android डिवाइस को ध्यान में रखते हुए डिजाइन किया गया है इसे offline भी इस्तिमाल किया जा सकता है Mobile डिवाइस भी इसका इस्तिमाल करते कई काम किये जा सकेंगे Gemini Nano की सपोर्ट्स सबसे पहले Google Pixel 8 Pro के लिए जारी किया जाएगा क्या टूल्स वाट्सअप मेसेज को रिप्लाइ भी खूद कर देगा यह रही इसकी फीचर्स तो दुस्तों यह रही Google Gemini तो आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब कराना बोले थैंक्यों सोमाँ जाहिन